बच्चों, कैसे आप लोग? चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। आज के लेक्चर में हम आपको जो आपके पास 6th semester में ड्राइंग है, Steel Structures Drawing, उसका syllabus बताएंगे कंप्लीट कि कंप्लीट syllabus आपका क्या है। ठीक है, 6th semester जो बच्चे हमारे BTEUP से डिप्लोमा कर रहे हैं उनके 6th semester में Steel Structures Drawing है। ठीक है, इसके syllabus के बारे में डिस्कस करेंगे। Syllabus बताने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यदि आप कंप्लीट Steel Structures Drawing हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं तो हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कीजिए। हमारी ऐप, हमारी ऐप प्ले स्टोर पर जाइए, नाम लिखिए GURUJI ENGINEERING DRAWING। ठीक है, आपको पुरानी एप्लीकेशन नहीं उतारनी है। पुरानी एप्लीकेशन अगर अभी तक आपने इंस्टॉल की है तो उसको डिलीट कर दीजिए। जो साइड में आपको लोगो दिख रहा है उस लोगो की आपको एप्लीकेशन उतारनी है। न्यू एप्लीकेशन हमने बनवाई है आपके लिए, ठीक है, जिस पर हम आप कंप्लीट आपको Steel Structure Drawing पढ़ाएंगे। तो हम स्टार्ट कर रहे हैं, जो आपका कोर्स ये स्टार्ट हो रहा है 25 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है। 25 फरवरी से आपका कोर्स स्टार्ट हो रहा है, 25 फेब, 25 फरवरी से आपका कोर्स स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पर क्लासेस आपकी कंटिन्यू स्टार्ट कर दी जाएगी ऐप पर। ठीक है, तो ऐप आपको कौन सी उतारनी है, जो साइड में आपको लोगो दिखाई दे रहा है वो एप्लीकेशन आपको उतारनी है। ठीक है, पुरानी एप्लीकेशन को आप डिलीट कर सकते हैं, अनइंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए अब यहाँ पर हम देख लेते हैं आपका Steel Structures Drawing का syllabus क्या है और कुछ चीज़ें जो प्रीवियस ईयर पेपर में एक्स्ट्रा पूछी गई थी वो भी हम सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे और वो भी हम आपको कवर कराएंगे और एक्स्ट्रा भी हम आपको कवर कराएंगे। ठीक है, तो चलिए सब, देखो आपकी जो ये steel SSD steel structure drawing का जो syllabus है आपको 5 ड्राइंग्स में बांटा गया है, बट यहाँ पर आपको 5 ड्राइंग बनाने के लिए नहीं है, आपको कम से कम यहाँ पर 20 या 25 प्लस ड्राइंग आपकी बन जाएगी। कैसे, अब वो सारी चीजें समझते हैं हम यहाँ पर। देखो drawing number one, drawing number 1 आपको दी गई है, drawing number 1, drawing number 1 आपको रूफ ट्रस की दी गई है। रूफ ट्रस, देखो यहाँ पर बोल दिया गया है रूफ ट्रस। ठीक है, रूफ ट्रस में खोली कौन सी गई है और कौन सी पिछले साल पूछी गई थी, जो प्रीवियस ईयर पेपर आया था उसमें पूछी कौन सी गई थी, तो वो भी देखेंगे। रूफ ट्रस, रूफ ट्रस में आपको drawing of Fink roof truss, आपको ओनली यहां पर फिंक रूफ ट्रस बनानी है। ठीक है, रूफ ट्रस बोल दिया आपको बनाने के लिए कौन सी आपके syllabus में है फिंक रूफ ट्रस, बट जो पिछले बार जो रूफ ट्रस आई थी वो ट्यूबुलर रूफ ट्रस आई थी। ट्यूबुलर, ट्यूबुलर रूफ ट्रस आपको पिछली बार प्रीवियस ईयर पेपर में पूछी गई थी। अगर आप अपना प्रीवियस ईयर पेपर देखेंगे तो आपको वहां पर ट्यूबुलर रूफ ट्रस का क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, क्योंकि आपको रूफ ट्रस यहां पर बोल दिया गया है रूफ ट्रस, रूफ ट्रस में syllabus में दी गई है फिंक रूफ ट्रस और पूछी गई थी आपको ट्यूबुलर रूफ ट्रस। तो ठीक है, तो ट्यूबुलर रूफ ट्रस भी आपको पढ़ के जानी है, ये भी हम आपको यहां पर पढ़ाएंगे। साथ में with detail of joints fixing details and purlin and roof sheet. ठीक है, साथ ही हो गया। अब देखो यहां पर आपको फिंक रूफ ट्रस पढ़नी है, यहां पर आपको ट्यूबुलर रूफ ट्रस पढ़नी है। अब फिंक रूफ ट्रस के भी कुछ पार्ट होते हैं जो आपको अलग से पढ़ने होते हैं, जैसे रिज ज्वाइंट, जैसा आपका रिज ज्वाइंट, इसकी अलग से आपको ड्राइंग पूछ ली जाती है। जैसा आपका हिल ज्वाइंट, हिल ज्वाइंट, इसकी भी आपको अलग से ड्राइंग पूछी जाती है। रिज ज्वाइंट बनाइए, हिल ज्वाइंट बनाइए, कैसे बनाई जाती है वो भी सारी चीज़ें हम आपको समझाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये ड्राइंग्स आपकी बन जाती है किससे, रूफ ट्रस से। अब आती है ड्राइंग नंबर टू, ठीक है। अब देखो वन टू थ्री फोर, चार ड्राइंग आपकी सिर्फ रूफ ट्रस, रूफ ट्रस की बन जाएगी और ज़्यादा भी बना सकते हैं हम, ठीक है। अब उसके बाद देखिए drawing number two, drawing number two में आपको है column and column base, column and column base, column and column base में कम से कम आपकी तीन छः आठ, आठ या नौ ड्राइंग बनेगी। अब देखो कॉलम एंड कॉलम बेस में आपका क्या है, सबसे पहले है drawing of splicing of steel column. सबसे पहला आपका आता है ये drawing of splicing of steel column. Splicing of steel column की आपको ड्राइंग बनानी है। इसकी आपकी तीन ड्राइंग बनेगी। इसकी आपकी कितनी ड्राइंग बनेगी, तीन ड्राइंग बनेगी। तीन ड्राइंग आपकी सिर्फ स्प्लाइसिंग ऑफ स्टील कॉलम की बन जाती है। कैसे, वो सारी चीजें हम आपको आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। अभी syllabus डिस्कस कर लेते हैं कि कौन कौन सी, क्यों। एक तो बनती है आपकी इस इक्वल स्प्लाइसिंग कॉलम, एक अनइक्वल स्प्लाइसिंग कॉलम और एक बनती है आपकी unequal splicing column different flange. तो सारी चीजें आएंगी, तो तीन ड्राइंग इसकी बनती है आपकी स्प्लाइसिंग कॉलम की। तो वो सारी चीजें जब हम आपको कवर करते चलेंगे तो सारी आ जाएगी। उसके बाद आपके आती है ड्राइंग ऑफ स्लेब बेस, ठीक है। एक तो ड्राइंग बनेगी आपकी ड्राइंग ऑफ स्लेब बेस, ठीक है, एक गजेटेड बेस और एक ग्रिलेज बेस। देखो तीन ड्राइंग यहां पर आपकी बन रही है, ड्राइंग ऑफ स्लेब बेस, ठीक है, एक तो स्लेब बेस की बनेगी, एक ड्राइंग ऑफ गजेटेड बेस, एक गजेटेड बेस की बनेगी, एक drawing of column base for single section steel column, for single section steel column, यानी कि सिंगल सेक्शन होगा कोल, स्टील कॉलम का, सिंगल सेक्शन होगा स्टील कॉलम का, जिसमें आपको एक स्लेब बेस के साथ दिखाना है, एक गजेटेड बेस के साथ दिखाना है, एक गिरलेज बेस के साथ दिखाना है। तो तीन ड्राइंग आपकी यहां से बन जाती है इसकी, तीन इसकी बन जाती है आपकी, तीन बन जाती है आपकी सिंगल सेक्शन स्टील कॉलम की, स्लेब बेस के साथ, गजेटेड बेस के साथ, ग्रिलेज बेस के साथ। तो तीन ड्राइंग यहां से बन जाती है। अब आगे चलते हैं आपके बेटा drawing number three. Drawing number three में आपका है column beam connection. Drawing number three में आपका है column beam connection. Column beam connection क्या है, देखो ये दो टाइप के होते हैं, एक तो seated beam to beam connection, एक framed beam to beam connection. ऐसे ही होता है seated beam to column connection और framed beam to column connection. अब ये इनकी ड्राइंग आपको बनानी होगी। एक तो होता है आपका सीटेड और एक होता है फ्रेम्ड, यानी कि seated beam to beam connection की आपको एक ड्राइंग बनानी है, एक बनानी है framed beam to beam connection की ड्राइंग। ऐसे ही इसमें seated beam to column connection और एक होता है framed beam to column connection. तो दो ड्राइंग आपकी यहां पर कवर होगी सीट, और दो ड्राइंग की आपकी यहां पर कवर होगी, ठीक है। अब ऐसे ही आगे चलते हैं। Drawing number four, Drawing number four में आपके पास है plate girder. Drawing number four में आपको प्लेट गर्डर का क्या बनाकर दिखाना है? Plan and elevation. Plate girder का आपको प्लान एंड एलिवेशन दिखाना है, ये तो सारी डिटेल कवर हो ही जाएगी उसमें, ठीक है। तो plan and elevation of plate girder with detail, with detail में तो सारी चीजें ये syllabus में दी गई है, सारी चीजें कवर हो जाती है, जिससे में आप उसका प्लान बनाते हैं और, और एलिवेशन बनाते हैं। जब आप प्लेट गर्डर का प्लान एंड एलिवेशन बनाएंगे तो सारी सारी डिटेल्स में वहां पर कवर हो जाएगी। इसकी भी कम से कम आप, आपकी तीन ड्राइंग मानकर चलिए, तीन ड्राइंग आपकी प्लेट गर्डर की बन जाएगी। साथ में drawing number five, drawing number five ये आपको बनाने के लिए तो नहीं आती है, फिर भी हम कोशिश करेंगे इस बार आपको बनवाए, ठीक है। Draw at least one sheet, draw at least one sheet using CAD software, कि कम से कम एक ड्राइंग तो आपको कैड सॉफ्टवेयर पर बनानी ही चाहिए, किसकी, Steel Structures Drawing की, ठीक है। तो ये टोटल आपका syllabus है, ठीक है। ये कंप्लीट syllabus हम आपको एप्लीकेशन GURUJI ENGINEERING DRAWING पर पढ़ाएंगे। पुरानी एप्लीकेशन आप हमारी डिलीट कर दीजिए, न्यू एप्लीकेशन जो ये लोगो आपको साइड में दिखाई दे रहा है ये डाउनलोड कीजिए। क्लासेस आपकी 25 फेब यानी कि कल से 25 फरवरी से स्टार्ट हो रही है, ठीक है, जिसमें कंटिन्यू आपको क्लासेस प्रोवाइड की जाएगी। जल्दी से जल्दी कोशिश करेंगे आपका syllabus कवर करके खत्म कर दिया जाए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Okay, thank you.